अपना चैनल को आगे देखने से पहले लाइक करिएगा और अगर आप लोग नए ने चैनल पर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ही लीजिएगा चलिए बहुत सारे फैंस जो थे पाउन सिंग के उनके मन में बहुत सारा प्रस्ने था और बहुत सारा चीज जो था हमको आप को बताना था तो चलिए सबसे पहले मैं बात कर लूँ कि पावर अश्टार पाउन सिंग्जी का एक जो गाना आया हुआ था इस बार खोली का जो वन डे दस मिलियन क्रोस कर गया था और बहुत बड़ा बवाल मचा दिया था इसको लेके बहुत सारे लोग जो थे यह कह रह अब चलिए दूसरी तरह बात कर लिया जाए कि पावर अश्टार पाउन सिंग्जी का होली गाना जो बवनी तेरे रंग में लेके बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि यह गाना आएगा तो कब आएगा तो मैं आप सब को बता दूँ कि यह गाना ऐसा बताया जा रहा है कि 15 तारीक को जो है वो आ सकता है अब तीसरी बात कर लिया जाए कि सारी लाल यातों ने इंट्रविव में एक बात बोला है कि मुझे तेखकर जो है सब लोग कर रहे हैं मैं पहले दान करना स्टार्ट किया फिर और लोग जो है स्टार्ट करना चालू किये तो इसमें मेरी जीत हुई तो सर बेसक है आप दान किये होंगे या नहीं किये होंगे या हो सकता है किये भी होंगे लेकिन एक चीज है दान तो उसके पहले भी होता था लेकिन वो दान नहीं होता था वो अपना समझ के लोगों को देते थे, उसे दान का नाम कभी किसी अश्टार ने नहीं दिया था, मदद किया था, और मदद को कभी दिखा के नहीं किया था, अब ये बात सही है कि आपके देखने के बाद और भी कई लोग हैं जो लाइव ले लेके दान करते हैं, ऐसे वीड खाईए, तकि लगे कि नहीं भाई, ये गरीब है, गरीब को दे रहे हैं, तो ये चीज़ तो आप ही ने श्टार्ट किया है, बाकी मैंने सुना है कि गुप्त दान ही सबसे बड़ा दान होता है, और गुप्त मदद ही सबसे बड़ा मदद होता है, अगर मैं सही हूं, तो में कमेंट करिएगा और अगर ऐसा होता है कि मतलब कुछ भी काम करो तो पब्लीशीटी के लिए तो इसे मेरे अंदाज में लगता कि यह मदद है क्योंकि फिर उसको मदद का नाम नहीं दे सकते हैं वह पब्लीशीटी का ही उसको नाम दिया जाएगा अब लोग क्या लगते ह में कमेंट करें मिलते हैं अगरे वडियों तो तक के लिए अपने भाई को दीजिए याज़ा दाव यू टेक क्या बाई बाई